दाहिने हाथ को जोर लगाने वाले मुश्किल या कठिन कामों के लिए रखा गया था। बाएं हाथ को कोमल सौम्यकारियों के लिए रखा गया था। ये एक योगिक सिध्धान्त है, कि आप ताकत लगाने वाले काम के लिए अपने बाएं हाथ का उपयोग नहीं करते हैं, क्यूंकि बाएं और को दिल को संचालित करने की जिम्मेदारी होती है, जो कोई छोटी बात नहीं है. सद्गरू, मैंने देखा है कि भारत में बाएं हाथ के खिलाफ एक तरह का पूर्वा ग्रह है, ऐसा लगता है कि इसे एक तरह से हीन माना जाता है, और इसके इस्तमाल को दबाया जाता है. मैं जानना चाहूंगी कि इसका मूल कारण क्या है और इसके अलावा, मुझे पता है कि बाया हाथ मस्तिष्क के दाएं हिस्से से जुड़ा है, जो समग्र सोच और सहज ग्यान और इस तरह की गतिविदी के लिए जिम्मेदार है. बाया हाथ का दमन करने और मस्तिष्क के दाएं हिस्से के कामकाच का क्या समबंद है? ये बाया हाथ का दमन करने की बात नहीं है, अलग-लग हाथों के अलग-लग उप्योग है, सभी भारतिया अपना सिर नीचे जुका रहे हैं, वे नहीं चाहते कि मैं इसके बारे में बात करूँ. और अतीद में बहुत शक्तिशाली की टाणू नाशक मौजूद नहीं थे, तो बाय हाथ को एक खास तरीके से इस्तिमाल किया जाता था. इतना ही नहीं. दाहिने हाथ को ताकत लगाने वाले मुश्किल या कठिन कामों के लिए रखा गया था. बाय हाथ को कोमल, सौम्यकारेओं के लिए रखा गया था. ये कोई सांस्कृतिक चीज नहीं है. वैसे समय के साथ ये एक सांस्कृतिक चीज बन गई है. लेकिन ये एक योगिक सिध्धान्त है कि आप अपने बाय हाथ को कठिन काम करने के लिए इस्तिमाल नहीं करते हैं. ऐसा इसलिए है क्योंकि आप, आपका दिल बाई ओर है या दाई ओर है? बाई, आपकी बाई तरफ है. बहुत कम ऐसे हैं जिनका दिल दाई ओर होता है. आप उनमें से एक नहीं है. दिल का संचालन बाई ओर होने के कारण. अगर आप बाई हाथ वाले हैं, आप अगर आप अपने बाई हाथ का उपयोग अधिक कठिन, शारीरिक रूप से कठिन कारियों के लिए कर रहे हैं, तो ऐसा एक शोध है, जो दर्शाता है कि बाई हाथ वाले लोग, ताइने हाथ वाले लोगों की तुलना में, भॉसतन साथ साल कम जीते हैं, क्यूंकि बाई हाथ को दिल को संचालित करने की जिम्मेदारी होती है, जो कोई छोटी बात नहीं है, तो बाई हाथ को जोर लगाने वाला काम नहीं करना चाहिए, आपको ताकत और संतुलन के मामले में दोनों को संतुलित करना होगा, लेकिन सामान्य इस्तमाल में उन सब कामों के लिए दाहिने हाथ का उप्योग करना सबसे अच्छा है, जिसमें खाश शारीरी कठनाई या ताकत चामिल होती है, आप बाई हाथ का उप्योग एक हलके तरीके से करते हैं, इस संस्कृती में अधिकान श्कारियों में जिन में संतुलिन की आवशक्ता होती है, उन में दोनों हाथों का उप्योग करना होता है, अगर आपको कुछ प्राप्त करना है, तो भारत में कोई भी इस तरह से अपना हाथ नहीं बढ़ाता, यह हमेशा ऐसे होता है, आपको दोनों हाथों का उप्योग करना चाहिए, अगर आप कुछ देना चाहते हैं, तो आप इस तरह नहीं देते, आप उसे अपने दोनों हाथों से देते हैं, तो जिस किसी चीज में संतुलिन की आवशक्ता होती है, आप अपने दोनों हाथों का उप्योग करते हैं. ऐसी कोई भी चीज जिसमें शारीरिक रूप से कठिन कारे की जरूत होती है, आप सीधे हाथ का उप्योग करते हैं. कुछ दूसरे कारेओं के लिए आप बाए हाथ का इस्तिमाल करते हैं. ये ऐसी समझ है, जो शरीर को एक खास तरीके से देख कर आई है. अगर आप अपने बाय हाथ का उप्योग करते हैं, तो आपका बाया या दाहिना मस्तिश्क सक्रिय नहीं होता. नहीं ये वैसे काम नहीं करता, वरना सभी बाय हाथ वालों का मस्तिश्क अपने उफान पर होता. जरूरी नहीं कि वैसा हो. उर्जा की द्रिष्टी से अगर आपका बाया हिस्सा अधिक सक्रिय है, तो संभव है कि आपके मस्तिश्क का सहज ग्यान आयाम सक्रिय हो जाए. ऐसा नहीं कि ये असंभव है, हम जानते हैं. और हमारे पास बाया ओर के लिए बहुत सारी साथनाएं हैं. अगर आप देवी मंदिर गए हैं, तो सब कुछ बाया ओर है. क्यूंकि आपके भीतर ये इड़ा है, ये पिंगाला है, ये पुलिंग है, ये स्त्रीलिंग है. स्त्रैन को एक खास तरीके से संभाला जाना चाहिए, और पौरुष को बहुत अलग तरीके से. क्यूंकि पुरुष और स्त्री के मुख्य लक्षन मूल रूप से अलग हैं. ये इसका सवाल नहीं है कि ये, देखिए लोगों के लिए सोचना बहुत अपरीपक्व है कि कौन सा बहतर है. एक अपरीपक्व मन ही ये सोच सकता है कि कौन सा श्रेष्ट है. ये श्रेष्टता का सवाल नहीं है, ये एक अंतर है. अगर आप अंतर को नहीं पहचानते, तो आप जीवन के प्रती समवेधनशील नहीं होंगे. अगर आप हर चीज़ को बराबर करने की कोशिश करते हैं, तो जीवन के बारे में पूरी सम्वेदन शीलता चली जाएगी आपको अंतर को पहचानना होगा लेकिन जरूरी नहीं है ये अंतर एक भेदभाव की प्रक्रिया का रूप ले ले अंतर अंतर होते हैं इनकी प्रक्रिती भेदभाव की नहीं है अभी पुरुषों को इस कुंड में जाने की अनुमती नहीं है ये भेदभाव है ये बस एक अंतर है तो दाएं और बाएं को अलग-लग तरह से इस्तिमाल करते हैं ऐसा नहीं है कि एक दूसरे से श्रिष्ठ है वो अलग है और उने अलग तरीकों से काम में लिया जाना चाहिए